Hello everyone, I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो हमारा Rana Pratap Singh फ्रॉड चल रहा है उसमें अगर आप रुपया डूब चुका है, आपने रुपया दे दिया है, रिसेंटली दिया है या बहुत टाइम हो चुका है दिए हुए, क्या वो पैसा वापस मिल सकता है? क्या जो आपने पर्सनल डिटेल उसे भेजी है उससे वो क्या कर सकता है? तो ये सारी चीज़ों के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे और कैसे इससे हमें बचा जा सकता है और इसका सॉल्यूशन क्या है, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप 25 लाख की लॉटरी वाले फ्रॉड में जो राणा प्रताप सिंह के द्वारा चलाया जा रहा है, अभी ये राणा प्रताप सिंह का सिर्फ नाम यूज़ किया जा रहा है, ऐसा कोई राणा प्रताप सिंह वाला बंदा है नहीं फ्रॉड में, ठीक है, सिर्फ उसका यूज़ किया जा रहा है नाम का। तो वीडियो में हम यही देखेंगे कि जो पैसा डूब चुका है वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा और उसका सॉल्यूशन क्या है, हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो पर बने रहिएगा। गाइस, कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका नाम था Rana Pratap Singh lottery fraud. आप ये देख सकते हैं, ये वीडियो है, इसके नीचे बहुत सारे कमेंट आए, सर मैंने पैसा दे दिया है, पच्चीस हज़ार पर्सनल डिटेल भेज दी है, और भी ऐसे बहुत से कमेंट आए कि मैंने एक लाख दे दिया, मैंने तीस हज़ार दे दिया पच्चीस लाख रुपए के चक्कर में, और वो रफू चक्कर हो गया, मुझे मिला ही नहीं, दोबारा कांटेक्ट ही नहीं किया उसने। मैं क्या करूं, मैं बहुत बुरी तरीके से फंस चुका हूं, मैं बहुत गरीब हूं, मुझे क्या करना चाहिए। Guys, this is very important to understand that कि ये लॉटरी के नाम पर फ्रॉड हो रहा है। गाइस, अगर आपके साथ हो चुका है तो अब आपको क्या करना है, सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता दूं। जो ये lottery fraud कर रहे हैं गाइस, वो सबसे पहले क्या करते हैं, आपको मैसेज भेजते हैं व्हाट्सएप पर, या डायरेक्टली कॉल भी कर देते हैं, या फेसबुक के जरिए आपसे बात करते हैं, या इंस्टाग्राम के जरिए, जहाँ से वो जान सकते हैं कि आप फंस सकते हैं तो वो वहाँ से आपसे बात करते हैं और आपसे बोलते हैं कि आपकी पच्चीस लाख रुपए की लॉटरी लगी है, किसी भी तरह की प्लानिंग बनाकर आपको फंसाने की कोशिश करते हैं। तो जब आप फंस जाते हो तो आपसे बोलते हैं आपको 25 लाख रुपए अभी ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे, उससे पहले आपको जीएसटी फिल करनी होगी, जो इसका अमाउंट है इतना आ रहा है उसके लिए आपको टैक्स देना पड़ेगा। ऐसी बातें करके आपको उलझाने की कोशिश करते हैं। आप सोचते हो हाँ यार टैक्स तो देना पड़ेगा, 25 लाख आ रहे हैं, तो आप उनको कुछ अमाउंट दे देते हो, जैसे कि पच्चीस हज़ार, कोई कोई तीस हज़ार भी दे देता है, कोई कोई पचास हज़ार भी दिए हैं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट देखना जाके, इस वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, कितने लोग फंस चुके हैं इस चक्कर में और कितने लोगों को मैंने इस वीडियो के जरिए बचा भी लिया है। लाखों रुपए मैंने गरीबों के बचाए हैं, लेकिन गरीबों के लाखों रुपए डूबे भी हैं। जो पहले वीडियो देख लेता है वो बच जाता है, जो बाद में देखता है फिर वो रोता है आके कमेंट बॉक्स में, बोलता है कि सर मेरे रुपए डूब गए, मुझे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला सॉल्यूशन ये है कि हमें इन लोगों का पता ही नहीं है कि ये लोग हैं कहाँ के, हमको पता ही नहीं है कि ये इंडिया के हैं कि अदर कंट्री के हैं, पाकिस्तान के हैं, बांग्लादेश के हैं, जापान के हैं, ईरान के हैं, कहाँ के हैं, we don't know at all.
तो अब हमें क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में? तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि आप पुलिस स्टेशन जा सकते हो, नियर बाई जो आपके पास पड़ता हो वहाँ पर जाकर उनसे बात कर सकते हो। बिल्कुल खुलकर बात करना कि सर मेरे साथ ऐसा ऐसा फ्रॉड हो गया है, मुझे अब क्या करना चाहिए। वो बिल्कुल सही सॉल्यूशन आपको बताएंगे। मैं तो कभी पुलिस स्टेशन गया नहीं क्योंकि मुझे पता है इस टाइप के फ्रॉड हो रहे हैं, बहुत इंडिया में हाई लेवल तक पहुंच चुके हैं। क्या करना चाहिए आपको, सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ। पुलिस स्टेशन जाओ, वहाँ पर बात करो और डीएम हो तो वहाँ पर एक एप्लीकेशन लगाओ, सर इस टाइप के फ्रॉड बहुत हो रहे हैं। तो आप मेरा ये वीडियो भी दिखा सकते हैं कि उसमें कमेंट बॉक्स में देखिए कि यार हमारे जैसे इंडिया में यार ऐसा होता है ना तो बहुत दुख होता है मुझे। रीज़न बस सिर्फ यही है कि यार जो गरीबों के रुपए डूब जाते हैं यार, वो वो मेरे पास जब कमेंट आते हैं सर मैंने पच्चीस हज़ार दे दिए, मैं बहुत गरीब था, बहुत मुश्किल से जोड़े थे। मैं समझ सकता हूँ यार जो मिडिल क्लास बंदा होता है, जो गरीब होता है, जो डेली के रुपए सेव करता है थोड़े थोड़े, उसके एक साथ से इतने रुपए पच्चीस तीस हज़ार एक लाख चले जाएँ तो दुख होता है यार। I know that कि आप समझ सकते हैं कि हम लोग इंसान हैं, इंडिया के हैं यार, इंडिया में ऐसा नहीं होना चाहिए यार। मुझे बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं यार जब मैं ऐसे कमेंट्स देखता हूँ यार, कभी-कभी बहुत एकदम से साइलेंस में चला जाता हूँ यार, क्या करूँ, कैसे रोक सकता हूँ। मेरा जो काम था वीडियो बनाने का, वो मैंने वीडियो बनाया, लेकिन मैंने कुछ लोगों को बचाया। जब उनके कमेंट आते हैं तब कुछ पॉजिटिवनेस वाली फीलिंग आती है यार, चलो मेरे वीडियो से किसी की तो हेल्प हो रही है। तो सिंपल सा फंडा आपको समझना है, जो रुपये डूब गया वो मिलना पॉसिबल नहीं है, बहुत ही कम चांसेस होते हैं, लेकिन आप पुलिस स्टेशन जाकर बात कर सकते हैं। सो गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि अगर हमने पर्सनल डिटेल भेज दी है उसे तो अब हमें क्या करना चाहिए। तो पर्सनल डिटेल भेज दी है तो वो ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि आपने अपना नंबर भी भेज दिया, आपने सारी डिटेल भी भेज दी, लेकिन आपके नंबर पर ही ओटीपी आएगा। अगर वो रुपए भी निकालेगा आपके अकाउंट से, जो आपने अकाउंट नंबर भेजा है, तो आपके नंबर पर ओटीपी आएगा। तो हमेशा याद रखना, कोई भी बैंक का बंदा कोई भी कॉल करे, ओटीपी अपने मोबाइल से किसी को मत बताना, बिल्कुल भी नहीं बताना है। आपको बस एक छोटी सी चीज़ याद रखनी है, आप लाखों रुपए बचा सकते हैं अपने फ्रॉड से, क्योंकि ओटीपी जब तक आप बताओगे नहीं तब तक वो कुछ कर नहीं पाएगा। ओटीपी जैसे ही आपने बताया तो समझो आपके पेमेंट गया, समझ रहे हो। तो अब मैं आपको एक और प्लस पॉइंट और बता दूं कि अगर आपका कभी मोबाइल खो जाता है, ठीक है, तो उस सिचुएशन तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक होता है नंबर, उस नंबर को बंद करा के एक नई सिम चालू करवा लेनी है इमीडिएट। रीज़न सिर्फ एक यही है कि किसी हैकर के हाथ में अगर वो मोबाइल पड़ गया आपका खोया हुआ, तो वो आपके अकाउंट से सारे पैसे निकाल सकता है, क्योंकि उस पर वो ओटीपी आएगा। तो आपको ये समझना है, कभी भी अगर मोबाइल खो जाए तो सबसे पहले उसकी सिम बंद करवाओ उस नंबर की जो बैंक अकाउंट से लिंक हो, और वो नंबर अपनी नई सिम में चालू करवा लो, हो जाता है ऐसा, ठीक है। तो आपके नियर बाई जो भी मोबाइल की दुकान हो वहाँ पर जाकर आप पता कर सकते हैं अगर मोबाइल कभी खोता है तो ऐसी सिचुएशन में याद रखना, वो भी मैं आपको प्लस पॉइंट बता दे रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो हमेशा याद रखो कि ओटीपी नहीं बताना है किसी को। बस एक सिचुएशन ये है कि ओटीपी अगर बता दिया आपने तो आपका रुपया गया, ओटीपी नहीं बताना है, वो अकाउंट नंबर ले लिया है, कुछ नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं कर पाएगा। वहाँ पर पॉसिबिलिटी कम होती है, कुछ नहीं कर पाएगा। कोई बड़ा हैकर है तो वहाँ की हम पॉसिबिलिटी नहीं बता सकते, लेकिन वो कुछ कर नहीं पाएगा आपकी पर्सनल डिटेल का, इतना तो मुझे अंदाज़ा है आपके नंबर के बिना। बस ये याद रखना आपको। तो आज के वीडियो में मैंने जहाँ तक मुझे नॉलेज थी मैंने आपको देने की कोशिश की और मैंने आपको रियलिटी बताई कि हमारी इंडिया में क्या चल रहा है। ये जो फ्रॉड चल रहा है ना, सच में यार बहुत लोग गाली देते हैं इसे, पर कुछ हो नहीं सकता ना। हम मिडिल क्लास लोग क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। आप जाओ पुलिस स्टेशन जाओ, थोड़े चक्कर लगाओ, बात करो उनसे, तो मे बी वहाँ पर पॉसिबिलिटी बन जाए। वहाँ पर वे लोग जानते होंगे कि कैसे यहाँ से बचा जा सकता है, कैसे रुपया इन लोगों से निकाला जा सकता है, या वो लोग कुछ कर सकते हैं पुलिस वाले। बट वही हैं जो हम लोगों की मदद कर सकते हैं इस टाइम पे, ऐसी सिचुएशन में जब आप रुपए दे चुके हो उन्हें। तो आपको याद रखना है और कभी पैसे मत देना, मैं तो यही बोलूँगा। ये सब फ्रॉड हैं, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वो वीडियो आप ज़रूर देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज की वीडियो में मैंने आपको अच्छी नॉलेज देने की कोशिश की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और फ्रॉड से आप बचना चाहते हैं, किसी भी फ्रॉड से, तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दो, क्योंकि मैं ऐसी नॉलेजेबल वीडियो लाता रहता हूँ। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।